हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel easy cooking with Neelu पे। तो लड्डू तो आपने बहुत तरीके के खाए होंगे, लेकिन आज हम लोग लाए हैं आप सबके लिए एक बहुत ज़्यादा टेस्टी और एकदम हेल्दी लड्डू जो आप आसानी से बना के खा सकते हैं। और जो शुगर वाले पेशेंट हैं ना, वो मीठा तो खा नहीं पाते हैं, लेकिन ये जो आज हम लोग लड्डू बनाएंगे ना, इसमें चीनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो आप ये किसी को भी खिला सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स, जिसमें हमने लिया है काजू, बादाम, नारियल। तो काजू और बादाम को हमने ऐसे कट कर लिया जैसे कि आप सब देख सकते हैं, और नारियल को हमने घिस लिया है। और ये देखिए यहाँ पे हमने ये तीनों ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। आप इसमें और ड्राई फ्रूट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। और जो लड्डू है ना, उसे हमने हाथों से बांधना है, तो इसके लिए यहाँ पे हमने लिया है ये खजूर। ये बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाएगा। इसी की मदद से जो हमें लड्डू होंगे ना, वो शेप लेंगे और अच्छे से बंधेंगे। तो यहाँ पे जो खजूर है ना, इसका हमने बीज निकाल के इसे भी ऐसे चॉप कर लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। बहुत छोटा नहीं काटना है, इसका थोड़ा आपको शेप रखना है, जिससे ना खाते समय सारे ड्राई फ्रूट्स मुंह में आए, क्योंकि उसी का फ्लेवर लगेगा। और हमने यहाँ पे लिया है तीन चम्मच तिल, और तिल के बाद हमने यहाँ पे लिया है खरबूजे का बीज और पिस्ता, किशमिश, ये सब भी हमने लिया है। और पिस्ता को हमने थोड़ा काट लिया है। तो अब हम लोग सारे ड्राई फ्रूट्स को कर लेते हैं रोस्ट। अच्छे तरीके से हम लोग भूजेंगे। तो हमने यहाँ पे घी लिया है ये दो चम्मच के करीब, और इसको हम लोग गर्म कर लेंगे। फिर हम लोग इसमें डाल देते हैं काजू और इसको हम लोग मिक्स कर लेंगे। और हम लोग इसे एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे हम लोग इसे रोस्ट कर लेंगे। आपको ये बात का ख्याल रखना है कि जो भी आपके ड्राई फ्रूट्स हैं ना, वो जलने नहीं चाहिए। कि ड्राई फ्रूट्स तो हम लोग यहाँ लड्डू बना रहे हैं और जो भी स्वाद होगा सब ड्राई फ्रूट्स से ही आएगा, तो एकदम भी ड्राई फ्रूट्स जलने नहीं चाहिए। तो पैन में घी बचा था, इसीलिए हमने इसमें और घी का इस्तेमाल नहीं किया है। बादाम को भी डाल के हम लोग इसी में रोस्ट कर लेंगे। और आपको सारे ड्राई फ्रूट्स को बस एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे ही रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं। और यही सेम पैन में हम लोग सारे ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर रहे हैं। तो अब इसमें फिर से हम लोग एक से दो चम्मच घी डाल देंगे और इसमें हम लोग खरबूजे का बीज, पिस्ता और किशमिश डाल के रोस्ट कर लेते हैं। गैस का फ्लेम एकदम लो रखिएगा। इसमें हम लोग ये सारा तेल भी डाल देते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि आपका पैन बहुत गर्म है तो आप गैस का फ्लेम ऑफ करके भी ये सारी चीज़ें रोस्ट कर सकते हैं, कि किशमिश, तिल ये सब बहुत जल्दी जल सकते हैं। और अब हम लोग इसमें डाल देते हैं नारियल। तो गैस का फ्लेम लो रखिएगा एकदम, और फिर इसमें ये नारियल को डाल देंगे। नारियल को ऐड करने के बाद हम लोग इसे मिक्स कर लेते हैं।
और मिक्स करने के बाद अब हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं ये पोस्तु दाना। तो यहाँ पे हमने दो चम्मच पोस्तु दाना का इस्तेमाल किया है। तो जो पोस्त दाना है वो मेरे पास कम था, इसीलिए हमने इसमें बस दो चम्मच इस्तेमाल किया है। लेकिन जो पोस्त दाना होता है ना, वो ड्राई फ्रूट के लड्डू में और डलता है। तो अगर आपके पास है तो आप तीन से चार चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर गैस फ्लेम ऑफ़ करके हम लोग निकाल लेंगे। और अब हम लोग फिर से इसमें फ्राई करेंगे ये खजूर को। तो गैस का फ्लेम ऑन कर लेते हैं और फिर इसमें हम लोग डाल देते हैं घी को दो चम्मच और उसके बाद इसमें एक खजूर डाल देंगे। और ये जो खजूर है ना, इसको अब हम लोग रोस्ट कर लेंगे। तो आपको इसे तब तक रोस्ट करना है जब तक खजूर है वो आपके एकदम सॉफ्ट ना हो जाए। जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि ये एकदम से हो गए हैं और बहुत सॉफ्ट हो गए हैं।
चिपचिप।
तो कुछ इसी तरह से आपको खजूर को कर लेना है और उसके बाद हम लोग इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। गैस का फ्लेम लो रखिएगा, ये बात मैं आपको बार बार याद दिला रही हूँ क्योंकि ड्राई फ्रूट्स बहुत जल्दी जल जाते हैं। तो अब आप ये सारे ड्राई फ्रूट एक साथ बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। और मिक्स करने के बाद अब हम लोग गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑफ़ और इसे हम लोग एक थाली में निकाल लेंगे और फिर आपको इसे ठंडा करना है, लेकिन आपको इसे हल्का ठंडा करना है तभी जो लड्डू है वो बंधाएँगे। आप बस इसको इतना ठंडा कीजिए कि जो आपके हाथ है ना वो उसे सह सकें। तो जब ये थोड़े ठंडे हो जाए ना, फिर आप इसे एक बार अच्छे से हाथों से या फिर चम्मच से अच्छे से मिला लीजिएगा, जिससे जो खजूर है ना वो सारे ड्राई फ्रूट्स में लग जाए और तभी जो आपके लड्डू होंगे ना वो एक साथ बंधाएँगे, खजूर के जैसे ही लड्डू बंधाएँगे। तो इसीलिए आपको सारे ड्राई फ्रूट को खजूर के साथ अच्छे तरीके से मिक्स करना है। तो ये देखिए थोड़ा ठंडे हो गए हैं और हमने इसे मिक्स भी कर लिया है। अब हम लोग हाथों से चलिए ये लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो बस कुछ इस तरह से आपको ये थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेना है और एकदम प्रेशर के साथ आपको इसे बंद करना है कुछ इस तरह से। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से आप इसे रोल करते रहिए और इसका जो लड्डू होगा ना वो बनके तैयार हो जाएगा। तो एक बार आपकी टेस्टी ड्राई फ्रूट लड्डू ज़रूर बनाइएगा, जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि बन के तैयार है। ऐसे ही हम लोग और बना लेते हैं और फिर आपको हम लोग सारे लड्डू एक साथ दिखाते हैं। और यहाँ पे हमारे बहुत ज़्यादा टेस्टी बिना चीनी के ये हेल्दी ड्राई फ्रूट लड्डू बन के तैयार है। और जैसे कि आपको पता ही है कि हमने इसमें एकदम भी चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है, जो भी मिठास होगा ना वो सब खजूर और किशमिश से ही आएगा। और अभी तो दिवाली भी आ रही है तो बहुत सारे मीठे भी बनाने पड़ेंगे, तो आप ये लड्डू बना के ट्राई कर सकते हैं क्योंकि ये सबको बहुत पसंद आएगा, साथ ही साथ ये हेल्दी है।
तो एक बार आप ये टेस्टी लड्डू ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अभी ठंडियाँ भी आ रही हैं तो आप ये उसमें भी खा सकते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है ये। और अगर आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। तो मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू और बाय बाय।